तो सबसे पहले कैसे स्टार्ट होगा ये chapter, तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहता हूँ कि सबसे पहले आप work लिखना सीखेंगे, बिना कुछ सोचे कि भाई किधर energy में जाना है, क्या जाना है। आप सिर्फ work डन लिखना सीखिए कि what is work done, जो लिखते हैं force into displacement along the force. तो आप work लिखना सीख लो, कैसे एफ डी एक्स लिख लेते हैं, इंटीग्रेट करते हैं, अगर वेरिएबल फोर्स हो, कांस्टेंट फोर्स के लिए क्या है। तब आप देखेंगे कि बहुत सारे फोर्सेस हों एक ही बॉडी पे, लेकिन किसी पर्टिकुलर फोर्स का अगर work डन लिखना है तो हमारा फोकस सिर्फ उसी फोर्स पे और टोटल डिस्प्लेसमेंट पे होता है, बाकी के बारे में हम बिल्कुल भी नहीं सोच रहे होते। एग्जैक्टली बाकी लोगों का भी कंट्रीब्यूशन होगा डिस्प्लेसमेंट में, वो मैं बिल्कुल मना नहीं कर रहा, लेकिन एक बार आपके हाथ डिस्प्लेसमेंट आ गया तो आप सिर्फ उस फोर्स की बात करते हैं, उस डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं और उन दोनों के बीच एंगल की बात करते हैं जब भी आप work डन कैलकुलेट कर रहे हो। और इसी टाइम पे conservative and non conservative forces समझ लेना चाहिए, सिर्फ work डन निकालने के ख्याल से कि कैसे ग्रेविटेशनल फोर्स पे आपको work डन निकालना है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स के लिए अगर work डन निकालेंगे तो पाथ से इंडिपेंडेंट होगा, तो वहाँ से कई सारी चीज़ें निकल आएंगी। फिर आप वैसे सवाल सॉल्व करिए कि जिसमें डिफरेंट डिफरेंट फोर्सेस लगाइए और सिर्फ work डन कैलकुलेट करिए कि भाई एक प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म के ऊपर इंक्लाइंड सरफेस है, उसमें स्प्रिंग से एक ब्लॉक बांध दिया और सिस्टम को ऊपर एक्सेलरेट करा दिया, तो नॉर्मल स्प्रिंग फोर्स फलाना ढमका उन सभी का work डन लिखिए, ग्राउंड के फ्रेम में लिखिए, प्लेटफॉर्म के फ्रेम में लिखिए, वेज के फ्रेम में लिखिए, अलग अलग। मतलब टारगेट ये है कि work डन में आप मजबूत हो गए। एक बार आप work डन में मजबूत हो जाते हैं कि हाँ भाई अब मुझे work डन आता है लिखना, चाहे वो कांस्टेंट फोर्स हो, वेक्टर फॉर्म में हो, वेरिएबल फोर्स हो या ग्राफ दिया हो, कहीं से भी हम work डन निकाल सकते हैं। एक बार आपने work डन निकालना सीख लिया तब हम लोग वहाँ से आगे बढ़ेंगे और सबसे पहली चीज़ जो पढ़ेंगे वो है work energy theorem. ठीक है, work energy theorem में ऐसा कुछ भी नहीं कि कोई कंडीशन लगा हुआ कि ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, तो ऐसा होना चाहिए। ठीक है, एक सिस्टम, एक आइसोलेटेड अरेंजमेंट की बात कर रहा होगा जो जिसका आप, आपको आइडिया है, उसका आपको आइडिया है पिछले स्टोरी के साथ। अगर आपने नहीं देखा है तो फेनमैन साहब की वो स्टोरी जरूर देख लीजिएगा, फिफ्थ पॉडकास्ट में वो मिल जाएगा। ठीक है, तो वहाँ पे देखें कि total work done by all the forces, मज़ा ही आ गया। मतलब कुछ ऐसा नहीं स्पेसिफाई किया कि फ्रिक्शनल फोर्स नहीं होना चाहिए, फ्रिक्शनल फोर्स नहीं होना चाहिए तो डिसिपेटिव फोर्स नहीं होना चाहिए, तो कंजर्वेटिव होना चाहिए, तो नॉन नहीं होना चाहिए। Total work done by all the forces, it should be equal to change in kinetic energy. अब यहाँ से आप उसको अप्लाई डिफरेंट डिफरेंट केसेस में करना शुरू कर दीजिएगा, बिना ये सोचे कि मैकेनिकल energy कंजर्व है कि नहीं है। ठीक है, फ्रिक्शनल फोर्स है, कुछ भी है, आप फटाफट लगाते चले जाओ। फिर फ्रेम के अकॉर्डिंग भी सोचो कि अलग अलग फ्रेम से कैसे करना है, कि भी डिफरेंट फ्रेम से करें, सेंटर मास फ्रेम में भी क्या एप्लीकेबल है, वो सारी चीज़ें सोचते हुए तो, तो work energy theorem आपने ढंग से अप्लाई कर लिया। अब हम चलेंगे work energy theorem से ही आगे बढ़ेंगे स्पेशल केस पे। अब आप देखोगे कि इफ सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस के work डन की वजह से अगर चेंज इन energy आ रहा है, If only conservative forces, if only the work done by conservative forces are causing the change in energy, तब आप देखेंगे कि एक स्पेशल टाइप की कैटेगरी का energy like mechanical energy remains conserved. अब उसमें काइनेटिक energy है, स्प्रिंग energy है, पोटेंशियल energy है, तमाम चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। तो वो एक स्पेशल केस हो गया कि भाई वो कब हम अप्लाई कर सकते हैं। फिर वहाँ से आप देखना कि भाई अच्छा work done, change in energy, energy conservation, फिर उसमें एक work डन ऐड किया, तब आपको पता लगेगा कि अच्छा अच्छा work करने से अगर किसी सिस्टम पे work हो रहा हो तो energy में क्या चेंजेज आएंगे। तो कब आपसे पूछ ले कि भाई find the work done by external agent और क्या और क्या, वो सब कुछ आप वहाँ पे धीमे धीमे समझ जाएंगे, ठीक है। जब ये चीज़ें कर लेते हैं आप, तब आपको बहुत सारे सवाल मिलते हैं जिस पे जो work energy पे बेस्ड है, energy कंजर्वेशन पे बेस्ड है, उसको सॉल्व करते हैं आप। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ निकल के आता है कि एक्चुअली work energy का कैरेक्टर क्या है। अब कहेंगे आपने ये क्या बात करी, work energy थ्योरम जो आपने पढ़ा JEE के क्वेश्चन सॉल्व करने में, NEET के क्वेश्चन सॉल्व में, उसका कैरेक्टर कैसा रहेगा। So it's like a luxury. Work energy theorem एक लग्जरी टाइप की चीज़ बहुत सारे जगहों पे दिखेगी। मतलब मैं ये कह दूं कि बहुत सारे सिचुएशन में, बहुत सारे सिचुएशन के आंसर को हम with the help of NLM and kinematics कर सकते हैं, लेकिन उसको हम अगर work energy से सॉल्व करें तो बड़ी आसानी से हो जाता है। इसलिए मैंने कहा कि work energy एक लग्जरी की तरह आपको दिखेगा, ठीक है। तो हमें वहां पे डिफ्रेंशिएट करना बिल्कुल आना चाहिए। वहां पे दो डिफरेंट सिचुएशन में कहते हैं ना, वो भेदभाव करना आना चाहिए कि ना यहाँ पे मैं work energy लगाने वाला हूँ, यहाँ पे मुझे आ, फोर्स लगाना है, यहाँ पे हमें काइनेमेटिक्स लगाना है। कई जगहों पे ऐसा लगेगा अगर आप फोर्स काइनेमेटिक्स लगाएंगे तो फिर आप वेरिएबल एक्सेलरेशन की तरफ जाएंगे, फिर आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, लेकिन आप work energy थ्योरम यूज करते हो तो बड़ी आसानी से निकल जाएगा। कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे जिसमें work energy से हम सोच ही नहीं सकते, हमें जाना ही पड़ेगा फोर्स पे, हमें जाना ही पड़ेगा काइनेमेटिक्स पे। तो ये चीज़ें, क्योंकि work done, work energy theorem का method and NLM plus kinematics का कॉम्बो वाला एक मेथड, ये कई बार आपको दुविधा में डाल सकता है। आपको लगे यार मैं ऐसे सॉल्व करूं, मैं ऐसे सॉल्व करूं, तो उसकी प्रॉपर प्रैक्टिस हो जाएगी, तो कभी आप समय ख़राब नहीं करोगे। एग्जैक्टली आपको पता है कि अच्छा अब मुझे क्या अप्लाई करना है, यहाँ पे हमें क्या आंसर मिल जाएगा। तो इस तरह से सोचेंगे तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया। और आगे चल के कई जगहों पे रोटेशनल में बहुत एप्लीकेशन है, एस एच एम में, मतलब work energy जैसे बताया पूरे प्रोसेस में देखेंगे तो एक कांस्टेंट चीज़ इधर उधर हो रहा होता है, वही है क्या energy. वो डिफरेंट डिफरेंट इवेंट्स में, डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस में वो अपना फॉर्म चेंज करता होता है, ठीक है। अभी जैसे आ, कुछ बच्चों ने कमेंट में लिखा था कि भाई energy क्या है, तो अगर मैं फिर से वही बात करूं, अगर उन फेनमैन साहब की स्टोरी के बेसिस पे भी बात करूं और सारे पॉइंट्स, तो आपको लगेगा कि वो जो होल आइडिया है कंजर्वेशन ऑफ energy का, वो एक एब्स्ट्रैक्ट एक आइडिया है। आप देखोगे तो कि भाई एक मैथमेटिकल प्रिंसिपल पे बेस्ड है। आप अगर देखेंगे, सोचेंगे कि भाई आप देखो ना, एक बॉडी को उठाया and it has some gravitational potential energy, और आप उसको लिखते हैं एमजीएच। तो मैं कहता हूं कि अगर आप एमजीएच लिख रहे हो तो अगर कोई छत के ऊपर से देख रहा होगा उसको अलग energy दिखेगी। तो अगर energy जैसी कोई चीज़ उस बॉडी में स्टोर है, किधर है, वो अलग बात है कि बड़ी छोटी सी चीज़ आपको कि नहीं नहीं सर हमने तो उस रेफरेंस से लिया, ठीक है रेफरेंस से लिया ना, मतलब आपका इंटरेस्ट चेंज इन energy में था। तो एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, एक ऐसा कॉन्सेप्ट डेवलप किया गया जिसको, जिसके थ्रू सारा प्रोसेस इवेंट कनेक्टेड रहता है और वो चीज़ें बदल रही होती हैं। ठीक है, तो इस पर और क्लैरिटी लाने के लिए मैं एक बार एक पूरा सेशन रखूंगा कि एक्चुअली ग्रेविटेशनल पोटेंशियल energy को कैसे रियलाइज कर लें हम, ठीक है, कैसे उसको समझ लें कि अच्छा यही ग्रेविटेशनल पोटेंशियल energy का ये आइडिया था, इस हिसाब से ग्रेविटेशनल पोटेंशियल energy रखा गया, इस हिसाब से ये रखा गया। तब आप वो सारे स्टेटमेंट समझना शुरू कर लेंगे कि कोई भी सिस्टम है, अरेंजमेंट है, तो जो उसकी energy है तो उसको बनाने में जो work हुआ है। तब आप जैसे जैसे धीमे धीमे सोचना शुरू करेंगे तो फाइनल आपको लगेगा ये एक आइडिया ही है, रियलिटी क्या है, एक ऑब्जेक्ट है, एक सिस्टम, एक अरेंजमेंट है, यूनिवर्स है, ठीक है, है ना। अब इनकी चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए एक आइडिया डेवलप किया कि हाँ energy जैसी एक चीज़ है, एक बॉडी है, ऊपर से नीचे गिर रहा है, तो इसलिए गिर रहा है कि इसके पास पोटेंशियल energy था। अब वो क्या हुआ पोटेंशियल energy, तो that energy is converting into the kinetic energy. ठीक है, तो वो बाद में सोचेंगे, आप धीमे धीमे सोचते चले जाएंगे। बट हाँ, अगर थोड़ा आँख, कान और दिमाग तीनों को एक अलाइनमेंट के साथ चलते रहेंगे तो काम बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप work energy कंप्लीट करिएगा। और yes, end of the chapter में power करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Power को हम बहुत जल्दी में कर लेते हैं, जिसका नुकसान भी होता है, कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं और थोड़ा सा मैथ्स इन्वॉल्व होता है, तो वहाँ पे स्पेशली उस तरह के क्वेश्चन में कि पानी है, पानी बाहर निकाल रहे हैं मोटर से, हार्ट पंप है, फलाना ढवाना, ऐसा कुछ भी है ना, तो एक फुल क्लैरिटी होना चाहिए कि भाई what is instantaneous power, what is average power, है ना, क्योंकि power फिर आपको अल्टरनेटिंग करंट में भी दिखता है, अलग अलग जगहों पे power, आप वेव में जाते हैं वहाँ पे power का मतलब समझ आता है। तो हम छोटा सा डेफिनेशन देख सकते हैं, छोटी सी चीज़ें, नो, ऐसा नहीं करना है, कुछ क्वेश्चंस पे सॉल्व करना है और ढंग से सोच लेना है उसको कि अच्छा ये power था। ठीक है, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इस सीरीज़ को एंजॉय कर रहे हैं, है ना, और अगर ऐसा हो पा रहा है तो प्लीज़ ये रिक्वेस्ट है आपसे कि ज़रूर शेयर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि शेयर करने से और लाइक करने से मतलब बिल्कुल भी आपका कुछ भी बुरा नहीं होगा, अच्छा ही होगा।
आप कह सकते हैं कि वर्स्ट चैनल है, सबसे बेकार चैनल है, फिर भी आप एक बार देख लो, ठीक है। क्योंकि ना हम आपके लिए न्यूज़ लेके आते बहुत सारे, ना हम बहुत सारे स्ट्रैटेजी लेके आते, ठीक है, फिर भी जो लेके आते मैं कोशिश करता हूँ कि आपके साथ कनेक्ट हो वो, ठीक है। तो चलिए, और कमेंट बॉक्स में अपनी बातें ज़रूर लिखिएगा। और बहुत सारे, बहुत सारी चीज़ें अभी जैसे आ, कुछ छूट गई थी पीछे, लाइक ट्रिफी एंड ऑल, वो सभी वापस रिज्यूम होगा, है ना, और वो सब कुछ मैं कर पाऊँगा। हाँ, टाइम का थोड़ा सा वो आया, मैंने पहले भी कहा है और मैं इस चीज़ में स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ, ठीक है, कि एक टाइम फ्रेम, टाइम लाइन और टाइमिंग ये होता है, उससे हम आगे नहीं निकल सकते, है ना। जब वक्त है, टाइम है तो होना ही है, ठीक है। चलिए फिर आपसे मिलते हैं फिर, है ना। अपनी पढ़ाई करते रहिए और पॉजिटिव रहिए, ठीक है। ओके जी, बाय।